बिल्कुल बेसिक से मतलब यह है कि आज मैं पढ़ाऊँगा वो इंग्लिश सीखना बिल्कुल आसान कर दूँगा। सबसे पहले जानो ये कि इंग्लिश को आसान कैसे, जैसे बहुत से बच्चों की कंप्लेन होती है कि सर अंग्रेज़ी शुरुआत कहाँ से करें हम? सर अंग्रेज़ी बोलना चाहते हैं, ज़ुबान पर नहीं आता। सर अंग्रेज़ी लिखना चाहते हैं, दिमाग पर नहीं आता। सर अंग्रेज़ी में कुछ भी करना चाहते हैं, पेन चलता नहीं, हाथ चलता नहीं, दिमाग चलता नहीं और ठंडे का मौसम कुछ चलता ही नहीं। सबसे पहली बात है कि आपको क्या चलता और क्या चलाना है, इस पे काम करना है। आज बहुत सारे डाउट्स लूँगा, बहुत सारे वोकैबुलरी पे काम करूँगा। तो पहले मुझे ये बताइए कि आप सब तैयार हैं, पूरा रेडी हैं काम करने के लिए? कॉपी कलम हाथ में ले रखा है सबने? ले रखा है, बहुत बढ़िया। तो सबसे पहला चीज मैं देख लूँ कौन कौन से बच्चे यहाँ पे तैयार हैं, रेडी हैं, जो काम कर सकते हैं लाइव क्लास में। अच्छा बहुत बढ़िया, अश्विनी आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत Priyanka Kumari good evening sir, सारे बच्चों को गुड इवनिंग, नमस्कार, बहुत बढ़िया। तो सारे बच्चे गुड इवनिंग। यहाँ पे नीलम शर्मा, बहुत सुंदर, नीलम, सुशांत कहाँ थी? अरे सुशांत, आपस में तुम लोग बात करते हो इतना ज्यादा। Good evening, good evening, good evening, बहुत बच्चे। प्रियंका कुमारी, यस सर, बहुत बढ़िया। राज तिवारी, आलोक कुमार, बहुत बढ़िया। सारे बच्चों को गुड इवनिंग। जो जहाँ से हैं, आज का क्लास आपके लिए एक ऐतिहासिक क्लास होने वाला है। आज का क्लास मैं यादगार बना दूँगा और आज के क्लास में आपको एहसास होगा कि कैसे किसी भी चीज को ज़ीरो से सीखा जाए, कैसे भी किसी भी चीज को मैं बना दूँगा एकदम बैकबोन ऑफ द इंग्लिश. आज का क्लास आपके लिए बैकबोन साबित होगा। आज के क्लास में आप फी, फील करोगे अंदर से कि आखिर कैसे अंग्रेजी को लर्न किया जाए। एक चीज उठाओ और एक चीज उठा करके क्या, श्याम शर्मा देख रहे हो, अभिषेक कुमार पाल, यस सर, बिल्कुल। आज के, आज की क्लास, आज की शाम आप सारे विद्यार्थियों के नाम, आज की शाम वही होगी और आज आप देखोगे इसको चीज को, है ना। Mayank Tiwari good evening, good evening हो गए बच्चे, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पे मयंक, क्या शुरू किया जाए मयंक? कहते हैं ना कि जब हम किसी चीज को पाने की इच्छा रखते हैं, मैं बहुत दिन से परेशान था कि आखिर स्टूडेंट्स को क्या दूँ, स्टूडेंट्स को ऐसा क्या सिखाऊं कि बच्चे ये बोलें कि वाह सर मजा आ गया, आखिर आखिर क्या सिखाऊं, है ना। तो यहाँ पे बहुत बच्चे जो हैं, जैसे अमन मलिक है, अहमद राजा है, बोला था सब मुझे कि सर बिल्कुल शुरुआत मुझे बताइए। सपना सिंह, सपना सिंह बिल्कुल बहुत बढ़िया। सोलंकी गुरुदेव राय, हाँ बहुत बढ़िया। तुम लोग नाम भी ऐसे ऐसे रखते हो ना जैसे बिल्कुल ही जो है आ, आ, हलमेसा सानी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हेमलता गोद गोद बब्बू कांत यादव, सर हमको शुरू से पढ़ना है, हमको इंग्लिश में ज़ीरो से आता है। मतलब ज़ीरो से आता है, बहुत बढ़िया। अगर आपको ज़ीरो से भी आता है बाबूलाल, बाबू कांत यादव, तो आपको अंग्रेज़ी सिखा देंगे, बहुत बढ़िया। तो समीर कुमार अभी जो है दिल्ली में काफ़ी जो है प्रॉब्लम्स हो रहा है लोगों को आने जाने में, काफ़ी परेशानियाँ हो रही हैं। और इस तरह से तो हमने आपको बताया था कि जो है आदि मनीष कुमार, बाबूकांत यादव, विनय कुमार, गुड सर, बहुत बढ़िया। तो हमने बहुत दिन से रिसर्च किया और पाया कि आखिर अंग्रेज़ी में ऐसा क्या पढ़ाऊं, कहाँ शुरुआत करूँ कि बच्चों को समझ में आ जाए। तो एक निष्कर्ष पे पहुँचा हूँ, बशर्ते आप सबों को तैयार रहना है। निष्कर्ष यह है कि मैं चाहता हूँ कि आखिर ऐसा, हाँ एक चीज और, जो बच्चे मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं, चूंकि ये लाइव तीन जगह हो रहा है, यूट्यूब, फेसबुक और क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप। मैं आपको बता दूं, यह जो मैं लाइव ले रहा हूं, एक क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप पर भी लाइव चल रहा है मेरे दोस्त, एक क्रांतिकारी इंग्लिश लाइव पर भी लाइव चल रहा है, इस पर भी लाइव चल रहा है। क्रांतिकारी इंग्लिश ये जो ऐप है इसके बारे में क्या कहूं, कुछ भी बोलूंगा कम होगा, क्योंकि इसका नाम ही है क्रांतिकारी। तो आज का क्लास भी क्रांतिकारी होने वाला है। तो क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप पर जब आप क्लास करोगे तो आपके अंदर भी क्रांतिकारी घटनाएं घटनी शुरू हो जाएंगी। और जो नंबर दिए जा रहे हैं, इस नंबर पर अगर कॉल कर दिया तो समझो कि क्रांतिकारी घटना घटी गया, समझो, बात समझ रहे हो। तो ये क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप है, ये फोटो वाला, आप जब प्ले स्टोर पर जाओगे तो ऐसा फोटो लगा होगा धर्मेंद्र सर की, ये फोटो वाला ऐप है जिसमें धर्मेंद्र सर आपको लिखा मिल जाएगा और इस तरह से आप काम करोगे। एक मिनट एक सेकंड के लिए, हाँ सर। तो यहां तक हम सबों ने देखा था। अब यहां पे करने के बाद आखिर आप कैसे किसी भी चीज को आप कैसे पढ़ते हो, तो पढ़ने के लिए हमने कहा था क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप आपको डाउनलोड करना है। क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप जब आप डाउनलोड करोगे तो इस ऐप में खास क्या मिलेगा वो जानिए। इस ऐप में खास क्या मिलेगा, इस ऐप में आपको मिलेगा कि जब आप पढ़ोगे टेस्ट सीरीज मिलेगा, टेस्ट सीरीज के साथ साथ टेस्ट सीरीज मिलेगा, टेस्ट सीरीज के साथ साथ आपको वो कैब मिलेगा, वो कैब के साथ साथ आपको क्या मिलेगा भाई, तो वो कैब के साथ साथ आप वो कैब का टेस्ट दे सकते हो, टेस्ट का मजा ले सकते हो। तो हर चीज आपको मिलेगा अलग अलग पैटर्न पर। मैं देख पा रहा हूं कि बहुत सारे बच्चे जो कमेंट कर रहे हैं और कमेंट में ये बहुत बच्चे कह रहे हैं सर जीरो से पढ़ना है आज मुझे और सीखना जीरो से है। जैसे यहाँ पे बच्चे कौन है भाई, विकास, पीयूष कुमार, क्या जनता है नीरू, अरे नीरू नीरू के पीछे मत जाओ बच्चे, पढ़ाई पर ध्यान दो। सर एक कुशवाहा इंग्लिश क्लास सर, अरे देखो ना इंग्लिश आज मैं पढ़ा रहा हूँ, तुम देखो तो बस क्या मजा लाता हूँ आज। सर यहाँ पे मनीष सर बोलते हैं मेरा C A P F A C का एग्जाम है सर, बहुत बढ़िया, सी ए पी एफ का एग्जाम है तो भी आपका हो जाएगा। विशाल कुमार बहुत बढ़िया, देखो स्टार्ट करता हूं। तो जब भी आप, हमने क्या कहा, क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप डाउनलोड कर लेना है। मैं बहुत सारी चीज कराने वाला हूं आज, लेकिन सबसे पहले पढ़ाने के साथ अब प्रश्न उठता है कि देखो जो भी चीज पढ़ो, जो भी चीज पढ़ो, एक कॉमन चीज भी अगर पढ़ते हो ना तो उसके पूरे इतिहास को खंगाल दो। एक भी चीज पढ़ो तो उसके पूरे इतिहास को खंगाल दो। अगर आपको is M R भी पढ़ना है तो पूरे रहस्य जान लो, अगर डूडज पढ़ना है तो पूरे रहस्य जान लो, वाज वेयर जानना है पूरा रहस्य जान लो। तो जब भी कोई चीज पढ़ो, मेरा सलाह मानो, अगर आप वाकई अंग्रेजी पढ़ना चाहते हो तो कोई भी चीज पढ़ना चाहते हो, कोई भी चीज, तो उसके पूरे डेप्थ में घुसो, पूरे रहस्य को जानो। तो जब तक आप किसी रहस्य को नहीं जानेंगे, पूरे डेप्थ में नहीं जाएंगे, आपको मजा नहीं आएगा। तो सबसे पहला हमने क्या कहा कि अंग्रेजी पढ़ने के लिए आपको डेप्थ में जाना है, डीप में जाना है। अब डीप के लिए क्या है भाई, तो मैं आपके सामने यही एक चीज बहुत ही सिंपल ले रहा हूं, इसको समझने का प्रयास करना। सिंपल क्या ले रहा हूं, एक चीज ले रहा हूं, एक रहस्य ले रहा हूं, जैसे do does के बारे में ले रहा हूं, चाहे is M R, आप जो कहो। जैसे मान लेते हैं कि हमने आपको is M R दिया। अब सबसे पहले समझना है कि is M R का जड़ क्या, बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं। तो is M R के कितने राज हैं, is M R के कितना रहस्य है, is M R की दुनिया कहां तक है, is M R के फैमिली में क्या क्या होता है। अगर यह चीज आपको मिल जाए तो लाइफ टाइम मैं वादा करता हूं आपसे कभी प्रॉब्लम नहीं होगा। एक बात मेरा याद रखना, दुनिया का कोई वर्ब हो उसके पांच फॉर्म हमेशा याद रखना। दुनिया का कोई वर्ब हो उसके पांच फॉर्म हमेशा याद रखना। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का सेकंड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का फोर्थ फॉर्म, वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, ऑलवेज याद रखना। और दुनिया का कोई मास्टर, एक बात और याद रखना, मेरा बड़ा वाला चैनल डीएसएल इंग्लिश अभी वो मेरे पास संपर्क में नहीं है, तो उस चैनल पर आपको अभी नहीं जाना है। अभी डीएसएल स्पोकन जिससे पढ़ा रहा हूं, डीएसएल स्पोकन है ये, इसी को फॉलो करना है और इसी को आगे बढ़ाना है, इसी को लाइक करना है, इसी को सब्सक्राइब करना है। और बड़े वाले चैनल पे चोरों की जमात है, वहां भी नहीं जाना है। और ध्यान देना, आप उसी टीचर से पढ़ना जो ओरिजिनल हो, जो आपको सही शिक्षा दे सकता हो, जो सही रास्ता दिखा सकता हो। क्योंकि आप गलत चैनल पर जाओगे तो जो खुद में ही आदर्श नहीं हो वो आपके लिए क्या आदर्श पेश आएगा। जो खुद ही टीचर आदर्श नहीं हो, जो खुद ही आंख मिला के बात नहीं कर सकता हो, वो आपको शिक्षा क्या दे सकता है।
जो टीचर खुद ही ओरिजिनल नहीं है, वो दूसरे के चैनल पर डुप्लीकेट बन के आया है, चोरी का माल यूज़ कर रहा है, वो चोरी का सामान खरीद रहा है, वो आपको ईमानदार होने की शिक्षा कैसे दे सकता है? इसलिए सावधान उन टीचरों से जो कि चुराए हुए चैनल पे काम कर रहे हैं, सावधान। और ऑलवेज ईश्वर भी उसको कभी भी माफ नहीं करेगा, इसलिए हमेशा अलर्ट रहना बेटा। धर्मेंद्र सर का चैनल है और धर्मेंद्र सर के चैनल पे जो जो आ रहा है आप उसको अवॉइड करो आजीवन के लिए, और ईश्वर भी उसको अवॉइड कर रहा है और उसको सजा मिलेगा ईश्वर के द्वारा, जैसे भी होगा उसको किया जाएगा। इसलिए आप अलर्ट रहना, आप सावधान रहना, क्योंकि आप ही हेड हो। धर्मेंद्र सर को आपने चमकाया था, मेरा कोई औकात नहीं। धर्मेंद्र सर को आपने आगे बढ़ाया है और आपको ही इसी चैनल को आपको सब मिलकर दिखाना है कि डीएसएल स्पोकन भी उसी तरह से आगे बढ़ रहा है। तो धर्मेंद्र सर की आगे बढ़ाने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब और मित्रों के साथ शेयर करके तूफान मचा दो, ठीक है। चलो अब क्लास आगे बढ़ाता हूं, अब उसके बाद में छेड़ना मत, पूछना मत, आगे बढ़ते हैं। हमने कहा अब is M R के बारे में बात ले लो। अब is M R की बात करूं तो is M R क्या है, is M R कैसे पढ़ते हैं, is M R की दुनिया क्या है। तो सबसे पहले समझो गौर से, हमने कहा दुनिया में कोई चीज पढ़ो, वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं। वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में क्या क्या होता है भाई, तो एम और आर, ए एम और आर को हम वर्ब का फर्स्ट फॉर्म कहते हैं। यहीं पे कर दूं वर्ब का सेकंड फॉर्म, तो वर्ब का सेकंड फॉर्म हो जाएगा वाज और वर, समझते रहना बढ़िया से। यहीं पे करूं वर्ब का थर्ड फॉर्म, यहीं पे कर दूं वर्ब का थर्ड फॉर्म, तो यहीं पे कर दूंगा वीन, यहीं पे कर दूं वर्ब का फोर्थ फॉर्म, समझना को यहां से, तो यहीं पे कर दूंगा B E I N G being, यहीं पे कर दूं वर्ब का फिफ्थ फॉर्म, तो यहीं पे करना पड़ेगा इज. अब कहोगे सर कि is M R was were और यहाँ पे पांच फॉर्म है, तो दुनिया में ऐसा कोई वर्ब नहीं जिसके पांच वर्ब ना हो। अब प्रश्न उठता है कि सर वर्ब का first form, second form, third form तो मेन वर्ब होता है, और is M R तो सर ऑक्सिलरी वर्ब है। अब समझो हमने क्या कहा था, धर्मेंद्र सर पढ़ाते नहीं, कमॉन कहां ध्यान है, धर्मेंद्र सर पढ़ाते नहीं सिखाते हैं। यहां पे कौन है, रचना, कहां ध्यान है तुम्हारा। विवेक पाल पथ सर बहुत बढ़िया, दीपक कुमार हाय सर, अब हाय बाय छोड़ो पढ़ाई पर, रचना शर्मा बहुत बढ़िया, Shiva Dubey good evening sir, good evening, Shubham Rai copy निकालो आज शुभम, विवेक पाल यस सर बहुत बढ़िया, देखो सब कॉपी कलम निकालो फटाफट। विवेक कुमार कहाँ हो तुम लोग, आगे सब लोग बहुत बढ़िया। यो यो अक्षय कुमार बहुत है, पांडे ग्रेट, पीयूष नागर, पीयूष नागर बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर बहुत सुंदर, हेमंत कुमार, हेमालाल मुस्तकिन बहुत बढ़िया, MD Hisat Alam God bless you, God, सारे बच्चे मस्त हैं इस बार। जो भी डीएसएल से जुड़ा है ना, डीएसएल स्पोकन से, डीएसएल लर्निंग से, सब बच्चे मस्त हैं, बहुत बढ़िया। किसी को जरूरत पड़े तो बी तूफान देख लेना मेरा, बहुत बढ़िया।
विवेक पाल यूपी डिस्ट्रिक्ट से एटा से हैं सर, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। हाय सर, मैं फीस नहीं दे सकता, मैंने मैं प्रणाम पता भी भेज दिया हूँ। देखो बेटा, मैं आपसे कहा था कि आपको अगर धर्मेंद्र सर से पढ़ना है तो आप टेक्निकल जो फीस है वो आपको लगेगा, धर्मेंद्र सर अपना फीस नहीं लेते। आपको बुक्स चाहिए, बुक्स का प्रिंटिंग कॉस्ट आपको लगेगा। हमने स्पोकन क्लास में आपको फ्री कर दिया है, हमने फाउंडेशन के साथ स्पोकन फ्री कर दिया है, तो फाउंडेशन पढ़ोगे स्पोकन फ्री मिल जाएगा। और स्पोकन का फीस हमने बहुत कम कर दिया, वन ट्रिपल नाइन, एक हजार नौ सौ निन्यानवे, मात्र एक हजार नौ सौ निन्यानवे स्पोकन क्लास एक साल तक पढ़ते रहो, है ना। और आप सारा चीज फाउंडेशन के साथ आपको बहुत, बहुत कुछ ऑफर मिल रहा है, तो ये सब ऑफर का लाभ उठाओ, पढ़ो, क्यों घबराते हो? फीस का टेंशन लो ही मत अमन, ठीक है बेटा। नीरू यादव, फीस का टेंशन मत लो। चंचल, पिंटू, आसमा कुमार, बहुत बढ़िया। लोकेश चौधरी, लोकेश चौधरी चिंता मत करो फीस पास का, ठीक है, पढ़ाई पर ध्यान दो। राजपाल यादव बहुत बढ़िया। रंजन कुमार टेक तो देखो नंबर देखो सर एडमिशन कैसे लें, अरे जो नंबर दिया है ना, इस नंबर पे फोन कर लो, फोन कर लोगे तो आपके लिए पर्सनल स्टाफ है वो बता देगा, ठीक है। तो कभी भी जो है ना, देखो श्रवण कुमार, यहाँ विवेक पाल, आप लोग चिंता ना करो, नंबर क्यों देता हूँ फोन नंबर, उस नंबर पे दिया हमने आपको, क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप बताया, उस पर आप कॉल कर लीजिए और कभी भी आप घबराइए नहीं, धर्मेंद्र सर आपके साथ हैं किसी भी कीमत पर, ठीक है। गॉड ब्लेस you. चलिए बहुत बढ़िया से अभी आता हूं वापस। तो हमने कहा दुनिया का कोई वर्ब हो, अगर उसके पांच फॉर्म हो गई होंगे, जैसे नहीं बोलते हो आप कि गो होता है, वेंट होता है, गॉन होता है, गोइंग होता है और गोज होता है, यानी कि आपको जो फाइव फॉर्म्स है ना, ये आपको याद रखना ही रखना है। First form, second form, third form, fifth. अब प्रश्न उठता है कि M R A V one हो गया, तो सबसे पहला चीज जो आपको पढ़ना चाहिए, एक वो कैब लो, चाहे वो गो ही क्यों ना लो, चाहे वो गोज ही क्यों ना लो, एक चाहे एम आर ही क्यों ना लो, एक वर्ब लो और उस वर्ब का इतिहास पलट दो। जैसे we one है तो आपको ये जानना है कि we one क्या और we to क्या, we three क्या, we four क्या, वी फाइव क्या। तो we one और वी फाइव, we one और वी फाइव को हम प्रेजेंट बोलते हैं। इस, इस बात को आप याद रखिएगा, we one और वी फाइव को, we one और वी फाइव को जहां कहीं भी लिखा मिल जाए आप प्रेजेंट बोलते हैं। यानी प्रेजेंट टेंस के सेंटेंस को बनाने के लिए we one और वी फाइव की आवश्यकता होती है। We to बात करेंगे तो हो जाएगा पास्ट टेंस का, और we three बात करेंगे तो हो जाएगा परफेक्ट टेंस का, और we four बात करें तो हो जाएगा कॉन्टिन्यूअस टेंस का। तो टोटल अंग्रेजी बोलने में, लिखने में यही तीन चार टेंस की आवश्यकता होती है, यही पांच वर्ब यूज होते हैं, चौथा कोई वर्ब नहीं होता। अब प्रश्न उठता है कि ए is M R का यूज कैसे करना है, वापिस आ जाइए। तो पहला चीज देखा कि वर्ब का फॉर्म, राइट, ठीक है बाबू रंजन कुमार, ठीक है रंजन, अक्षय झा, रंजन कुमार सिंह, बहुत बढ़िया। नीलम शर्मा, ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं, बहुत बढ़िया। अब देखो नीलम, देखो अक्षय, है ना, देखो अनुज यादव, है ना, पहलवाई नाई, प्रहलाद नाई प्रहलाद नाई, विपिन शर्मा, बहुत सब, सब अच्छे सब अच्छे हो ना, बहुत बढ़िया। देखो प्रहलाद, अब स्टार्ट करते हैं। अब देखो सबसे पहला काम अंग्रेजी लिखने के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट चाहिए। सब्जेक्ट के बाद तूने is is M R लगाया। अब is M R के बाद यहाँ पे कॉन्सेप्ट देखो क्या है। Is M R के बाद तुम वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाते हो, is M R के बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म लगा सकते हो, is M R के बाद नाउन या एडजेक्टिव का प्रयोग कर सकते हो। ये तीन कॉन्सेप्ट समझो। अगर तुम is M R के बाद अगर we four verb का फोर्थ फॉर्म लगाते हो तो इसका मतलब समझना कि ये एक्टिव वॉइस की बात कर रहा है, एक्टिव वॉइस की बात कर रहा है। देखो मैं कितना डीप ले जा रहा हूं। और इस केस में ये जो सब्जेक्ट होगा वो डूअर होगा, काम करने वाला, और डूअर का मतलब होगा कि वो लिविंग होगा। मैं आपको जड़ सिखा रहा हूं कि इंग्लिश तुम सीखोगे कैसे, ठीक है। देखो बेटा, इंग्लिश सीखोगे कैसे, मैं उसकी चर्चा कर रहा हूं। तुम लोग हमेशा उठक बैठक करते हो, ठीक है। आयुष कुमार, हेलो सर, देखो आयुष, अंग्रेजी पढ़ना चाहते हो तो पढ़ने का तरीका क्या है? एक बच्चा पूछ रहा है कि सर कैसे, तो सबसे पहले एक दिनचर्या बनाइए। आप क्या करिए, सुबह उठिए तो एक दिनचर्या बनाइए कि आखिर आज के दिन में मुझे करना क्या है, राइट। फिर सुबह उठिए, अब सुबह उठना संभव है नहीं। अब कहोगे सर ठंडे का मौसम है, बड़ा ठंड लगता है सर, हम प्लान बनाते हैं रोज सुबह जगूंगा, जग नहीं पाता सर, तो क्या करूं? तो देखो विवेक, विवेक कुमार, मयंक कुमार, करना क्या है वो समझो। तो नियमित रूप से आप अलार्म लगाते हो कि सुबह छह बजे आऊंगा, पांच बजे आऊंगा, पढ़ाई करूंगा, लेकिन सब काम हो जाएगा, पढ़ाई नहीं होगा, ठीक है। तो सुबह उठिए अगर संभव हो तो आप 10 मिनट, 15 मिनट, 20 मिनट, आधा घंटा, एक घंटा एक्सरसाइज जरूर करिए। शरीर उससे क्या होगा, दिन भर गर्मी में रहेगा, ऊर्जा मिलेगा, कहाँ फाड़ दूं। अगर आपने सुबह एक्सरसाइज किया ना तो आपके अंदर इतनी ऊर्जा आ जाएगी, इतना एनर्जी आ जाएगा, लगेगा किसको फाड़ दूं, कहाँ फाड़ दूं, समझ में लो। तो अंदर से एक ऊर्जा आ जाएगा, एनर्जी आ जाएगा। उसके बाद जो है सेकंड पॉइंट है कि पढ़ने के लिए कम से कम आप हर दिन, आप ये मत देखो फ्यूचर क्या होगा, ये मत देखो पास्ट क्या होगा, हर दिन अगर आप यूपीएससी की तैयारी करते हो, एसएससी की तैयारी करते हो, इंग्लिश की तैयारी करते हो, किसी भी चीज की तैयारी करते हो, ठीक है, तो आपको प्रतिदिन कोशिश करो छह से आठ घंटे प्रतिदिन आपको मेहनत करना है, ठीक है। समझ पा रहे हो? रंजन कुमार सिंह, समझ पा रहे हो बेटा? रंजन बेटा ट्रू फैक्ट समझ में आ रहा है बेटा? बहुत बढ़िया। तो यहां पे हमने कहा कि आप कम से कम, रंजन तुम्हारे लिए बोल रहा हूं, कम से कम छह से आठ घंटे नियमित रूप से आपको पता होना चाहिए, अध्ययन करना चाहिए। तो ठीक है रंजन बता रहा हूं तुम्हारे लिए। हमने कहा देखो कौन है, शाहनवाज हुसैन। शाहनवाज सुनो गौर से, तो प्रतिदिन जो है छह से आठ घंटे का नियमित अध्ययन होना चाहिए। उसके बाद आप जितने भी तरह की तैयारी करती, करते हो तो अलग अलग सब्जेक्ट का तैयारी करो ताकि मन नीरस ना हो। इसलिए इंटरेस्टिंग पॉइंट ध्यान रखे चीज, कभी भी टीवी देखने का प्रयोग ना करो। हाँ, आप गाना ज़रूर सुनिए। गाना सुनने से क्या होता है कि माइंड रिलैक्स होता है। गाना सुनने से माइंड की फ्रीक्वेंसी बढ़ती है, ऊर्जा बढ़ती है और आपको बूस्ट भोजन मिलता है माइंड को। तो आप गाना ज़रूर सुने, जब भी हो, जो पसंद हो गाना, उस गाना को ज़रूर सुनिए आधा घंटा। तो जब भी आप पढ़ाई से ब्रेक लें तो एक गाना सुन लिया, जब भी पढ़ाई से ब्रेक लिया एक गाना सुन लिया। इसके साथ साथ कभी कभी ज़रूरत पड़ा तो आप अपने पसंदीदा से आप फ़ोन पर बात कर लें 10-15 मिनट के लिए, उससे मूड फ्रेश होता है, चार्जर की तरह आपको चार्ज मिल जाएगा। तो इस तरह से आप जो है कभी भी आगे बढ़ना चाहते हैं तो कभी-कभी गाना सुन लें, कभी एक्स्ट्रा काम कर लें। इसके साथ साथ आपके आपके समान अगर कोई स्टूडेंट है, जैसे मान लो कि आप एसएससी की तैयारी करते हो, तो आप खोजो कि एसएससी की तैयारी करने वाला और कौन-कौन सा स्टूडेंट है, उससे मित्रता करो और आपस में डिस्कस करो उस मैटर के बारे में कि और क्या-क्या क्वेश्चन। ठीक है, देखो पिंकी, रिंकी गुड सॉन्ग यादव, बहुत बढ़िया। देखो अब तुम लोग सॉन्ग का नाम मत बताओ, ठीक है, समझ में आ गया तुमको। यहाँ पे कौन है? शुभम कुमार, विक्रम भट्ट, विक्रम भट्ट, मैं जो कह रहा हूँ समझ में आ रहा है विक्रम? <laughs> विक्रम कह रहा है कि यस सर, बहुत बढ़िया। एक है अभिमन्यु कुमार, एनडीए सर, बहुत बढ़िया। देखो मैं जो बोलता हूँ प्रहलाद भाई, प्रहलाद भाई तुम्हारे लिए बोलता हूँ, प्रहलाद नाई है भाई, मैं भाई बोल रहा हूँ। Vijay Yadav sir, who does love to home sir, passive voice बताइए, I will be highly grateful to you sir, please. बहुत बिल्कुल बताऊँगा, जो तुम पूछ रहे हो सब बताऊँगा, ठीक है Prahlad sir. Kushwaha sir please read Tamil group, Tamil group, Tamil तो नहीं आता आता मुझे बेटा, ठीक है। शंभू प्रसाद, अक्षय झा, आप अमर रहें बेटा, अमर तो आपने मुझे बना दिया है यूट्यूब पे ला करके, बहुत बढ़िया। विक्रम भट्ट जी आईएएस, अच्छा आईएएस तैयारी करते हो विक्रम भट्ट, बहुत बढ़िया। ट्रू फैक्टर धर्मेंद्र सर जिंदाबाद, ब्रिंग बैक डीएसएल, डीएस। अब बेटा ब्रिंग बैक नहीं, वो तो डीएसएल मेरा है, अब ब्रिंग बैक नहीं, अब तो आ गया समझो, अब चीजें आ गया, बस उसको तरीके से लाना है, समझदारी को प्रयोग करना है। आप बिल्कुल चिंता ना करें, आप सब हैं तो सब है। जहाँ धर्मेंद्र सर वहीं डीएसएल, जहाँ धर्मेंद्र सर वहीं डीएसएल, क्यों घबराते हो? जहाँ धर्मेंद्र सर वहीं डीएसएल है, चिंता ना करो, सब आ जाएगा। ट्रू फैक्ट्स, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। लोकेश चौधरी सर मुझे इंग्लिश में स्ट्रांग होना है, मैं हूँ ना बेटा, इतना स्ट्रांग कर दूँगा कि सीधा दिमाग में डाल दूँगा। जो पढ़ाता हूँ बस आप लोग उसे इग्नोर मत करो, जो देता हूँ उसे सीखने का प्रयास करो, जो सिखाता हूँ सीखने का प्रयास करो, ठीक है। अरुण कुमार, जॉर्ज हिमेलियन सर बहुत बढ़िया, कुश कुमार बहुत बढ़िया। तो हमने कहा कि आप हमेशा प्रयास करें और आप सीधा मुझसे संपर्क करें। और प्रयास कैसे करना है, तो वीकेंड में एक बार ध्यान दीजिए, सप्ताह में एक बार हमेशा ग्रुप डिस्कशन करिए। आप अपने जैसे मित्रों को ढूंढें और ढूंढ करके ग्रुप डिस्कशन करने का प्रयास करिए। इससे क्या होगा कि आपका माइंड चेक कर पाएगा कि आपका लेवल क्या है, आपकी एबिलिटी क्या है। तो हमेशा पढ़ने के तरीका पर ध्यान दीजिए, पढ़ने का तरीका क्या है। समय साध लिया तो दुनिया सद गई, जीवन सद गया। तो जब तक आपका समय नहीं सधेगा, आपका माइंड नहीं सधेगा। इसलिए आपको हमेशा अलर्ट रहना है। तो सबसे पहला चीज है कि आपको अलर्ट रहना है, आपको कैसे काम करना है उसे फोकस करिए। तो हमने कहा कि जो भी एग्जाम की तैयारी करता है उस एग्जाम का सिलेबस क्या है, उस एग्जाम का क्या रिक्वायरमेंट है, उस एग्जाम में क्या चाहिए। आप स्पोकन चाहते हैं तो उसको जानिए कि स्पोकन में क्या सिलेबस है। आप फाउंडेशन चाहते हैं, क्या सिलेबस है। एसएससी निकालना चाहते हैं, क्या सिलेबस है। तो सबसे पहले उस सिलेबस पे चर्चा करिए कि आपको चाहिए क्या। उसके अनुसार समान तरह के मित्रों को ढूंढिए और मित्रों के साथ, मित्रा हो चाहे मित्री हो, कोई भी हो, आप ढूंढ करके समान चीज को डिस्कशन करिए। तो आपस में जब डिस्कस कर लेंगे तो आपको उससे आइडिया मिल जाएगा। दूसरा चीज है, प्रयास हमेशा ग्रुप बनाकर कीजिए और हर दिन अगर आपने टाइम को मैनेज कर लिया तो आपका जीवन मैनेज हो जाएगा। इसलिए समय को जरूर मैनेज करिए और जानने का प्रयास कीजिए। तो अब आप लोग अगर इजाजत दें तो मैं कुछ पढ़ा दूं ईजेएमआर के बारे में। सब लोग तैयार हैं तो अगर कहें तो मैं ईजेएमआर को थोड़ा सा और इजी कर दूं ताकि समझ में बेहतर आ जाए। हमने कहा is M R क्या है, तो is M R एक ऐसा वर्ड है जो होने का बोध कराता है। Is M R का मतलब होता है होना, बीइंग वर्ब को प्रयोग करता है। जैसे तुम एक विद्यार्थी हो, है ना, तो यहाँ पे is M R जो है, is M R के साथ वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाते हैं तो एक्टिव वॉइस होता है और डूअर और लिविंग होता है। लेकिन वही is M R के साथ अगर we three लगाते हैं तो ये हो जाता है पैसिव सेंटेंस का सेंस होता है। पैसिव, पहले ये तो जानो कि पैसिव हो जाता है, पैसिव वॉइस हो जाता है, और वहां पे ये जो सब्जेक्ट है वो सब्जेक्ट नॉन डूअर, इसके पूरे रहस्य रीढ़ की हड्डी तक सिखाऊंगा, is M R का पूरा जड़ सिखाऊंगा। नॉन डूअर हो जाता है और नॉन लिविंग हो जाता है, नॉन डूअर और नॉन लिविंग हो जाता है। अब समझो गौर से, जैसे हमने कहा कि he is eating, he is eating a bread, he is eating bread, है ना, he is eating mango, I am going to market, ये सब क्या है भाई, तो एक्टिव वॉइस है। वहीं पे आप सेंटेंस पैसिव बोल सकते हो, क्या mango is being eaten, a mango is being eaten, bread is being eaten, बस समझ पा रहे हो? तो ये क्या हो गया, पैसिव का सेंस। और अगर नाउन और एडजेक्टिव की बात करें तो यहाँ पे नाउन और एडजेक्टिव बता सकते हैं, तो इसे कहते हैं हम नॉर्मल सा सेंटेंस। क्या कहते हैं बेटा, नॉर्मल सेंटेंस कहते हैं। और नॉर्मल सेंटेंस का ध्यान देना कभी भी पैसिव नहीं बनता, इसलिए इसको बोलते हैं नो पैसिव, राइट। तो नॉर्मल सेंटेंस बनता है, इसको पैसिव नहीं बनाते। जैसे हम लोग कहा कि इजे मार्क के साथ you are a student, I am a teacher, he is a teacher, he is genius, इस तरह से आप इजे मार्क का प्रयोग एक कर सकते हो। दूसरा सेंस होता है इजे मार्क का, कि जब भी आप is M R का प्रयोग करते हो तो subject plus is am are अगर आप लगाते हो तो इसके साथ टू प्लस we one का प्रयोग कर सकते हो। अब एक नया कॉन्सेप्ट हो गया भाई कि is M R के बाद टू प्लस वन क्यों होता है? तो is M R के बाद अगर टू प्लस वन लगाते हो तो इसका हिंदी पता क्या होता है? वाला या वाली। देख पा रहे हो, वाला या वाली, और यह प्लान को शो करता है। अब प्लान क्या हुआ सर? तो मैं तुमसे मिलने वाला हूं, I am to meet you. क्या बोलते हो आप? I am to meet you, मैं तुमसे मिलने वाला हूं। वह मेरे पास, अब तुम बनाओ, मैं पढ़ाया तुम बनाओगे। Subject plus is am are to plus one वाला वाली का सेंस देगा। ठीक है, हमने कहा मैं तुमसे मिलने वाला हूं, I am to meet you, तुम मेरे पास आने वाले हो। राजू कौन है? अक्षय कुमार, तुम बोलो। हमने कहा अक्षय कुमार मेरे पास आने वाला है, तो Akshay Kumar is to come to me, Akshay Kumar is to come to me. मैं बोला प्रहलाद नाई, प्रहलाद नाई वहां जाने वाला है, तो Prahlad Nai is to go there, right. हमने कहा यहाँ पे कौन है भाई? Abhinav Rao, Abhinav Ram, true facts, Neelam, Kavita Singh, बहुत बढ़िया Kavita, Muskan Khan, I am to meet you, बहुत बढ़िया मुस्कान। उत्तम कुमार, उत्तम कुमार कह रहा है जहां तुम लोग चार सेंटेंस बना के दिखाओ is M R to से, is M R to से बाला वाली का चार सेंटेंस कमेंट करो, मैं चेक कर रहा हूं कमेंट तुम लोगों का। चार सेंटेंस लिख के मुझे दिखाओ, लिख के दिखाओ मुझे। के के त्रिपाठी, कृष्णा, नीलम, अक्षय झा तो बहुत अच्छा है। Sir your type of explaining can make me, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया एक्सप्लेन। <laughs> तुम एक काम करो ना, मेरा बी तूफान भी देख लो, बड़ा मजा आएगा तुम्हें, बी तूफान में मोटिवेट हो जाओगे। Thank you so much sir, D S sir, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अब देखो गौर से, यहाँ पे जो है ना, तो इजे मार वाला वाली देखा ना बेटा। प्रहलाद नाई जिंदगी में कुछ हादसे आवाज छीन लेते हैं साहब, जो ख्वाहिशें हैं यूं बेवजह नहीं होती। प्रहलाद है तो बड़ा कमेंटेटर है जी, तुम तो बड़ा मजेदार कमेंट लिखते हो प्रहलाद नाई, बहुत बढ़िया। आज मैं ना थोड़ा जोली मूड में हूँ, आज तुम लोग ना लाइफ लाइन तो बहुत दूर की बात है जनाब, मेरी तो लाइफ ही लाइन पर नहीं है। बहुत बढ़िया प्रहलाद नाई, तुम तो बड़े एक से एक कमेंट लिख रहे हो भाई तुम। Deepali Verma, that is perfect, perfect answer, yes sir. बहुत तुम लोग ना पढ़ाने नहीं देते मुझे, आज मैं आप सबों का नाम पढ़ रहा हूं ना, तो तुम लोग हमेशा मुझे फंसाए रखते हो। धर्मेंद्र सर बहुत बढ़िया, डीएसएल सर बहुत बढ़िया। देखो बेटा, अच्छा जी सर मेरा नाम लीजिए, कौन है भाई? चंद्रशेखर वर्मा, चंद्रशेखर वर्मा जी, मैं आपके लिए तो पढ़ाता हूं चंद्रशेखर। तुम लोग बेटा मेरे दिल के करीब हो, तुम लोग हमेशा ना मेरे दिल के पास रहते हो। चंद्रशेखर सिंह से लेकर जितने भी लोग हैं, जितने भी डीएसएल परिवार हैं आप लोग, मैं हमेशा आपके शहर में आता हूँ तो देखता हूँ कि शहर से कौन लड़का मेरा फॉलोअर है। तो अक्सर मैं उसे कॉल करता हूँ, उसे मिलने जाता हूँ और आपसे मिलने आपके शहर ज़रूर आऊँगा। तो आप अपना जब लिखो यहाँ पे ना तो आप अपना फ़ोन नंबर दे दिए, दे दिया करो, आप अपना नंबर दे दिया करो, आप अपना स्टेट का नाम, कंट्री का नाम, डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखा करो। उस डिस्ट्रिक्ट में जब आऊँगा ना तो आपसे ज़रूर मिलूँगा मैं और आपको कॉल ज़रूर करूँगा। तो अक्सर मैं घूमने फिरने की मेरी आदत है, लेकिन इधर लॉकडाउन की वजह से थोड़ा सा दो चार महीने से कहीं निकला नहीं हूँ, वरना हर महीने कहीं ना कहीं अपने आप निकल जाता हूँ और अक्सर बहुत हज़ारों बच्चों से मैंने मिला है। वो बच्चे नंबर देते हैं तो बच्चे से नंबर देने के माध्यम से मैं उनके घर जाता हूँ और बच्चे बड़े प्यार से मुझे खिलाते पिलाते हैं, घुमाते हैं अपने शहर और मैं बहुत घूमता हूँ और बहुत सारे बच्चे तो इसमें हैं ऐसे। तो जरा हाथ उठा के मुझे बताओ किस किस बच्चे के घर मैं गया हूँ, बताओ मुझे। कौन कौन बच्चा इसमें है जिसके घर धर्मेंद्र सर गए हैं, मैं गया हूँ। प्रहलाद नाई, उड़ा लो खिलियां कितनी उड़ा सकते हो तुम, मर जात के न दामन उठो तुम कह रहे प्रहलाद बंद करो ये सब कहानी तुम अब, ठीक है प्रहलाद बंद करो ये सब कहानी, ठीक है। धर्मेंद्र सर का शर्म करो तुम, ठीक है। चलो एक है sir, you are best teacher in entire world, thank you very much, God bless you, God bless. बहुत बढ़िया, आपने इतना सम्मान और इतना प्यार देते हो ना बेटा कि मुझे बस मजा आ जाता है। तो मुझे बताओ किस किस घर मैं गया हूं, ठीक है, बताओ मुझे किस किस बच्चे घर में गया हूं और कौन कौन मुझे बुलाना चाहता है, हाथ उठाओ। इस ग्रुप में कौन कौन बच्चा अपने घर धर्मेंद्र सर को बुलाना चाहता है तो मुझे बताए और मुझे एड्रेस दो, मैं तुम लोग घर जल्द पहुंचने वाला हूं, लेकिन सबके साथ एक साथ तो जाऊंगा नहीं, जिसके साथ जिसका एड्रेस मेरे पास आएगा मैं सबसे पहले उसके घर जाऊंगा। मैं देखना चाहता हूं कौन कौन बच्चा है जो मुझे अपने घर बुलाना चाहता है, दिल्ली में है, दिल्ली के आसपास में है, कहाँ पे है, तो मैं जरूर आपके घर आऊंगा, नॉक करूंगा और आपके घर जल्दी इस सैटरडे संडे कल परसों आने वाला है, इस दो दिन में मैं विजिट कर जाऊंगा आपके घर। तो आप मुझे बताएं कौन कौन बच्चे हैं। मैं देख रहा हूं यहाँ पे यक्षचंद्रा सिंह, मेरे लाइफलाइन पर कैसे आएंगे सर? अरे लाइफलाइन में जीवन में आ जाऊंगा बेटा, क्यों चिंता करते हो। My life exit my love, अच्छा तुम्हारा प्यार खो गया, निकल गया, कोई बात नहीं, प्यार आप वापिस आ जाएगा, चिंता क्यों करते हो। धर्मेंद्र सर हैं तो दुनिया में हर चीज संभव है। आज तुम लोग मुझे पढ़ाई नहीं दोगे, आज मैं सीधा तुम लोग घर आ रहा हूं। बताओ अपना एड्रेस, बताओ अपना एड्रेस। औरंगाबाद बिहार, देखो छोटू ओके बिहार, औरंगाबाद बिहार, बहुत अच्छा। नेपाल से बच्चे हैं, बहुत बढ़िया। नेपाल तो मुझे घूमने आना भी है जी, नेपाल तो मुझे घूमने आना भी है, बहुत बढ़िया। नेपाल में एड्रेस देना, फ़ोन नंबर देना, आऊँगा नेपाल तो आपके घर ज़रूर आऊँगा। आपका नाम और फ़ोन नंबर ज़रूर मुझे चाहिए। नेपाल वाले, आप सबों को सलाम है। आप ज़रूर मेरा फ़ोन नंबर और एड्रेस दें, मैं आपका नंबर लिख लूँगा। अगर नेपाल आया तो सबसे पहले मैं आपके घर दस्तक दूँगा और आपके साथ बैठकर चाय पीऊँगा और आप मुझे अपना शहर घुमाना। राइट, बहुत बढ़िया। इतने बच्चे मुझे प्यार करते हैं, मुझे पहली बार पता चला इतने अच्छे बच्चे हैं। बहुत एड्रेस दो मुझे, अच्छी बात। अरे बच्चे एड्रेस लिख लेना तीन चार बच्चों का, जहां भी कल परसों का टाइम मिलेगा मैं वहां बच्चे के साथ घूम लूंगा जरा सा, ठीक है। एड्रेस यहाँ पे I like you sir too much, I love you too, I like you too, बहुत बढ़िया। मैं अभी आप सबों को बहुत प्यार करता हूँ और बकई कभी कभी मैं इमोशनल हो जाता हूँ। बच्चों को व्हाट्सएप में तो बच्चे व्हाट्सअप करते हैं मुझे, और जब आपसे मिलता हूँ, बात करता हूँ, व्हाट्सएप पे टॉक करता हूँ तो बड़ा ही अलग अलग से आनंद आता है और लगता है कि क्या खुशियाँ मिल गई मुझे। तो आप सबसे इतना प्यार होता है, इतना लगाव हो जाता है ना कि एक अलग सा इंटेंशन होता है, लगता है कि आप क्या हो इस दुनिया के, और मैं आपसे मिल करके ही धन्य हो जाता हूँ। और मुझे पढ़ाने का मौका आपको मिला है, उसके लिए मैं ईश्वर को धन्यवाद बोलता हूँ कि ईश्वर ने आपको पढ़ाने का मुझे मौका दिया है और ईश्वर ने मुझे इतना सम्मानित किया कि मैं आप सबों को, आप सबों का गुरु बन सका और आप सबको मैं पढ़ाता हूँ, आप सबसे मिलने का मौका मिलता है। आज तक के डेट में मैं हज़ारों बच्चों से मिला हूँ, उसमें से एक आप भी हो सकते हैं और अगला मौका आपके पास भी आ सकता है, बशर्ते धर्मेंद्र सर को साथ चाय पीना पड़ेगा आपको, और चाय पीने के लिए मैं आपके पास आऊँगा। हालांकि चाय मैं नहीं पीता, ब्लैक टी पीता हूँ, लेकिन कोई नहीं, साथ में पी लेंगे हम लोग, कोई इशू नहीं है। नो सर, बहुत बढ़िया। <laughs> एक लड़का कह रहा है sir I am from Kota. एक बात बताओ निर्मल कुमार, तुम कोटा से हो तो मैं कोटा में कहाँ ढूंढूंगा तुम्हें, है ना? तो आपको अगर वाकई बुलाना चाहते हो तो तुम लोग ऐसे ड्रामा ना करो, आपको पूरा लिखना पड़ेगा कि आपका फ़ोन नंबर क्या है, मोहल्ले का नाम क्या है, गली का नाम क्या है, घर का नाम क्या है, एड्रेस क्या है, तभी आप आऊँगा मैं। लेकिन आप चुपके से फ़ोन नंबर दे देना तो और कॉल करूंगा मैं आपको, सीधा फ़ोन नंबर देगा या फिर कॉल करना मुझे, ये जो नंबर दिया गया है ना, इस नंबर पे कॉल करना। जब कॉल करोगे ना तो आप मुझे बताना कि कॉल करने के बाद कैसे होता है। आपको जो फ़ोन नंबर दे रहा हूँ उस नंबर पे कॉल करना कि जो है मुझे सर बुलाना चाहते हैं, मैं सर, मैं जो है मैं सर को बुलाना चाहता हूँ, तो नंबर मैं दे रहा हूँ उस नंबर पे कॉल भी कर लेना मुझे, और वहाँ पे आप पूरा जो है मुझे लिखवा देना, ठीक है बेटा? बहुत बढ़िया। प्रहलाद नाई <laughs> चूरू विनाशदार आओ सर, बहुत बढ़िया, आ जाऊंगा। तो मुझे एड्रेस तीन चार मिल गया है, इस तीन चार फिरोजाबाद, फिरोजाबाद यूपी से हैं सर, बहुत बढ़िया। तो आप नंबर पे कॉल कर लेना और मुझे बता देना कि आप कब मुझे सैटरडे एंड संडे ये दो दिन मैं फ्री हूँ तो हो सकता है कि मैं आपके घर पहुँच जाऊँ। बहुत बढ़िया। तो ये मुझे लगता है कि आप सब आज पढ़ने के मूड में हो नहीं, है ना? मैं पढ़ाने के मूड में था, लेकिन आप पढ़ने के मूड में हो नहीं तो यह वीडियो मैं आपको रिकॉर्ड करके कल मैं डाल दूँगा, पूरा डिटेल में काम करवा दूँगा, क्योंकि आप जो हैं शरीफ लड़का अयोध्या नगरी से हूँ सर, कब आ रहे हो सर? बहुत बढ़िया। शरीफ लड़का आप हैं, अयोध्या नगरी से हैं तो अयोध्या तो पास में ही बेटा, मैं तुरंत आ जाऊँगा, मैं आपके पास तुरंत आ जाऊँगा। आपका नाम है शरीफ लड़का, बहुत बढ़िया। यहाँ पे है रितिका, ऋतिक कुमार, बिहार से हैं। ऐसे धर्मिंदर चोपड़ा, हेलो सर, बहुत बढ़िया, फिरोजाबाद से बच्चे हैं। तो मैं पता कहाँ कहाँ आऊँगा, मैं एक तो नेपाल जाऊँगा, दूसरा ये जो हमारे दिल्ली के आसपास के एरिया है, I am from Dabra Pichhora Teta Neeraj Kushwaha, बहुत बढ़िया, गॉड ब्लेस you, बहुत बढ़िया। तो देखो बेटा, तो हमने आज पढ़ाने के मूड में आया था, बट आप सब पढ़ने के मूड में आज थे नहीं सारे बच्चे, तो मैं सोचा कि क्यों ना सैटरडे संडे आप लोगों के घर में आया जाए, आपके घर में विजिट किया जाए। तो इस तरह से मैं आपके घर विजिट करूंगा और इस टॉपिक को मैं बजाबते बढ़िया से बना करके आपको बिल्कुल ही इसको लाइव में बढ़िया से पढ़ा दूंगा। जिस दिन मैं कमेंट लूंगा उस दिन पढ़ाने का मूड तो जाहिर सी बात आप पढ़ने के मूड में रहोगे नहीं, लेकिन जिस दिन कमेंट नहीं लूंगा उस दिन पढ़ाने के मूड में आऊंगा, ठीक है। तो इस तरह से आप सबों का प्यार बहुत अच्छा लगा मुझे आपसे बात करके, बहुत मजा आया आज मुझे अंदर से मैं बहुत ही गदगद हो गया आप सबों का प्यार पा करके, अंदर से बात करके, और मजा आया मुझे, ठीक है। साहिल गोल, तो हम लोग कल मिलते हैं एक नए क्लास में नए अंदाज में। और आज का क्लास एक ऐतिहासिक क्लास होने वाला था, बट आपसे प्यार मिला और आपसे बात करके भी मुझे बड़ा मजा आया। यह भी एक ऐतिहासिक दिन हो गया आज का दिन। और आप सबों से इतना बढ़िया से बात किया, मोहित कुमार से बात किया, शरीफ लड़का से बात किया जो सर यूपी अयोध्या के हैं, है ना, नारायण कुमार से बात किया, है ना, नीरू यादव से बात किया, राजू रंजन से बात किया, गुलशन कुमार से बात किया। तो जितने बच्चे को मैं देख पा रहा हूँ सारे बच्चों से बातचीत किया, जो बड़ा मज़ा मुझे आया। तो मैं आपसे कल मिलता हूँ, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही कहना चाहूँगा। ज़्यादा चूँकि स्टाफ को घर जाना होता है, स्टाफ मेरे लिए रुके रहते हैं, तो सारे बच्चों को good night, bye bye, take care, good night, love you to all and take care of you all. Okay, बहुत बढ़िया। आप सभी कोरोना का ख्याल रखें और बच के रहें, बचा के रखें। कोरोना से बचना भी है क्योंकि बीमारियां फैलती है, कह के नहीं आती, तो मास्क लगाए रखें, सैनिटाइज करते रहें और अपने आप को देखभाल भी करते रहें। धर्मेंद्र सर आपके घर जरूर आएंगे और वादा करता हूं कि आप सारे बच्चों से मिलने जरूर आऊँगा। बस एक काम करना है, क्रांतिकारी इंग्लिश ऐप पढ़ने के लिए डाउनलोड करना है। मेरे जितने भी कोर्सेज हैं सब में ऑफर लगा हुआ है, उस ऑफर का लाभ उठाइए। इसके साथ साथ आपको जब भी मुझसे मिलना हो, बात करना हो, तो जो फ़ोन नंबर दिया है इस नंबर पे बात कर लीजिए, मैं आपसे ज़रूर मिलने आऊँगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपसे बात करके बहुत मजा आया। Thank you very much, God bless you, God bless you, thank you.
Bye bye good night.